Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, कई बार हम अपने चेहरे का तो खूब सारा ध्यान रखते हैं, लेकिन समय के कारण अपने हाथ पैरों पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते, जिससे कि हमारे हाथ पैरों में बहुत जल्दी से टैनिंग हो जाती है, कालापन आ जाता है, हमारे हाथ पैरों की जो त्वचा है बिल्कुल रूखी सूखी हो जाती है। दोस्तों, आज बाबा जी की एक ऐसी रेमेडी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर इस रेमेडी का आप सप्ताह में दो बार भी इस्तेमाल करते हैं, आपके हाथ पैर में जमी हुई जो गंदगी है, कालेपन की जो जिद्दी परत है, वह तेजी से हट जाएगी। और अगर टैनिंग हो गई है दोस्तों तो बहुत ही आसानी से वो रिमूव हो जाएगी। हाथ पैरों की त्वचा में गोरापन भी आएगा, रंग निखरेगा और आपकी स्किन बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है और उसके अंदर हम लेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी। वही हल्दी जो हम किचन में इस्तेमाल करते हैं। और आज इसका जादू देखकर ना आप हैरान हो जाएंगे। आपके काले गंदे बदबूदार पैरों को ये इतना अच्छे से साफ कर देगी, चमकदार कर देगी। तो इसी के साथ ही दोस्तों, हमें यहाँ पर एक चीज और लेनी है, वो है यहाँ पर खाने वाला मीठा सोडा। हम सभी की किचन में मौजूद होता है मीठा सोडा। दोस्तों, हमारे जो पैरों की, हाथों की टैनिंग होती है उसे भी रिमूव करता है, साथ ही जो जिद्दी परत होती है मैल की, गंदगी की, उसे भी क्लीन करता है। हर तरह के इन्फेक्शन से भी ये हमारे पैरों को बचाता है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के पैरों के बीच में जो इन्फेक्शन हो जाता है, रेड रेड उंगलियां हो जाती है, तो उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। तो एक बार दोस्तों इसे ट्राई करके जरूर से देखिएगा। अगली चीज ली है मैंने यहाँ पर शैम्पू। कोई भी शैम्पू आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक पैकेट आपको लेना है और इस तरह से देखिए फाड़कर इस बाउल के अंदर डाल देना है। मैं इसे हाथ और पैर दोनों के लिए बना रही हूँ, इसीलिए मैं यहाँ पर दो पैकेट शैम्पू का इस्तेमाल करूंगी। और दोस्तों, ये जो रेमेडी है सिर्फ हाथ पैरों के लिए है, इसे आप चेहरे पे यूज ना करें। तो ये देखिए, इन सारी चीजों को एक बार हम अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर हम एक दो चीजें अभी और ऐड करने वाले हैं, जिससे ये जो रेमेडी है बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो जाएगी। अगली चीज दोस्तों मैंने ली है यहाँ पर नींबू। हम सभी के घर में ये मौजूद रहता है। इस तरह से देखिए आधा हम कर लेंगे। इससे क्या फायदा होगा, जितनी भी गंदगी है नींबू उसको दूर करेगा और हाथों को एक चमक देगा। आप सभी जानते हैं कि ये जो नींबू होता है वो गंदगी को खींचकर बाहर निकालता है। तो यहाँ आधा नींबू मैं करीब ले रही हूँ और इसको हम क्या करेंगे, ये जो हमने रेमेडी तैयार की है ना, इसमें इस तरह से निचोड़ देंगे। हमने इसके अंदर बेकिंग सोडा डाला है, तो जैसे ही आप ये जो नींबू है इसको निचोड़ेंगे और इसके बाद इसे मिक्स कर देंगे, इसमें से बबल्स आना शुरू हो जाएंगे और ये जो मिश्रण है वो एकदम से फूल जाएगा। और जब ये मिश्रण फूल जाए तो इसको उठाकर बिल्कुल भी नहीं रखना है, फटाफट से हमें यहाँ पर इसे यूज करना है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि किस तरह से आपको इसको यूज करना है। तो मैं इसे आपको अपने हाथों पर ही लगाकर दिखाऊंगी और इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगी। बहुत ही बढ़िया है ये रेमेडी, आप ट्राई जरूर कीजिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारे हाथ बहुत ज्यादा काले हो जाते हैं, हमारे नेल्स भी बहुत ज्यादा पीले पीले हो जाते हैं और इसमें बहुत सारी गंदगी भर जाती है। और कई सारे लोगों के आपने देखा होगा ये जो हड्डियां होती हैं ना, ये बहुत ही ज्यादा काली हो जाती हैं। तो यहाँ पर देखिए इस रेमेडी को आपको क्या करना है, अपने पूरे हाथ पर इस तरह से लगा लेना है।
ये रेमेडी अगर आप यूज करोगे तो दोस्तों कोई भी पेडिक्योर या मैनिक्योर आपको कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही पार्लर में आपको जाने की जरूरत पड़ेगी। और देखेंगे आप इतना बढ़िया रिजल्ट आपको घर बैठे मिलेगा ना, वो भी आपके पैसे देखिए खर्च इसमें बहुत ही कम हुए हैं। एक यहाँ पर थोड़ा सा हमें नींबू लगा है और थोड़ी सी घर की चीजें लगी हैं जो हम सभी की किचन में मौजूद रहती हैं। तो ये जो मिश्रण है इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से अपने हाथों पर अच्छे से लगा लेंगे और लगाने के बाद दोस्तों इसको ऐसे ही हम छोड़ देंगे लगभग पांच मिनट के लिए, जिससे ये सारी चीजें हैं ना अच्छे से हमारे हाथ पे लग जाए और जितनी भी गंदगी है, मैल है, उसको क्या करेगी ना ये सब फुला देगी। जब पाँच से दस मिनट हो जाए आपको क्या करना है, ये जो हमने नींबू निचोड़ा है ना इसको फेंकने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। इसी को इस तरह से अपने हाथ पर अच्छे से धीरे धीरे करके आपको रब करना है, खासकर उन जगहों पे जहां पर बहुत ही ज्यादा कालापन है, जैसे कि हमारे हाथ की जो उंगलियां होती है ना उनकी हड्डियां जो होती हैं बहुत काली हो जाती हैं, या फिर कई बार क्या होता है हम कपड़े वगैरह पहनते हैं तो जितनी जगह कपड़े से ढकी रहती है वो एकदम सफेद होती है और बाकी हिस्सा हमारा काला हो जाता है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, इस नींबू के छिलके को रगड़ना है और रगड़ने के बाद आपको क्या करना है, इसको इसी तरह से एक दो मिनट के लिए छोड़ देना है। अब दोस्तों आप क्या कीजिए, कोई भी कपड़ा ले लीजिए और लेने के बाद आपको क्या करना है, ये जो हमारा मिश्रण है ना इसको इस तरह से रिमूव कर लेना है। हमने इसमें हल्दी का इस्तेमाल किया है, इसीलिए देखिए दोस्तों जब आप इसको धो लेंगे ना तो आपको लगेगा कि आपके हाथ जो है हल्के से येलो हो गए हैं, लेकिन एक दो बार और जब आप पानी का इस्तेमाल करोगे, अपने हाथों को धुलोगे तो आप देखोगे बहुत अच्छी सी चमक आपके हाथों में आ चुकी होगी। तो यहाँ पर मैं इसको धुल लेती हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों अपने फ्रेंड्स फैमिली में इसे जरूर से शेयर कर दीजिएगा, जिससे वो लोग भी इसका बहुत सारा फायदा उठा सकें और घर पे बैठ के आराम से बिना एक भी रुपया खर्च किए हुए अपने पैरों से जितनी भी गंदगी है, मैल है, उसको रिमूव कर सकें। तो बिल्कुल इसी तरह से दोस्तों हमारे जो पैर होते हैं वो भी बहुत ज्यादा गंदे होते हैं। कई बार तो बहुत गहरे गहरे चप्पल के निशान इस पे पड़ जाते हैं, या फिर ठंड की वजह से आपने देखा होगा कि पैरों की जो उंगलियां होती हैं उनमें बहुत ज्यादा कालापन आ जाता है, या फिर क्या होता है ना बरसात के दिनों में बहुत ही ज्यादा गंदगी हमारे पैरों के अंदर आ जाती है। उंगलियों के बीच में आपने देखा होगा बहुत ज्यादा गंदगी होती है, नेल्स में बहुत ज्यादा पपड़ी सी जम जाती है। तो उन सारी समस्याओं को ये जो रेमेडी है वो दूर करेगी, जिद्दी से जिद्दी मैल को ये बाहर खींच के निकाल देती है। तो इसी तरह से मैं देखिए इसको लगाकर पांच मिनट के लिए छोड़ दूंगी और पांच मिनट के बाद जैसे हमने हाथों पे ये देखिए नींबू के छिलके को रगड़ा था ना, सेम उसी तरह से हमें पैरों पर भी वही छिलका ले लेना है और इस तरह से देखिए रगड़ रगड़ के अपने पैरों को अच्छे से साफ कर लेना है। ये जो रेमेडी लगाकर हमने पांच मिनट छोड़ा है ना, इससे मैल इतनी अच्छे से फूल जाता है और एकदम फटाफट से छूटता चला आता है। तो ये देखिए दोस्तों मैंने पैर को अच्छे से साफ कर लिया है। बिल्कुल इसी तरह से जो हमारी उंगलियां होती हैं ना, उंगलियों में भी आपने देखा होगा जो नेल्स होते हैं बहुत ज्यादा गंदे हो जाते हैं, पपड़ी जैसी इसमें जम जाती है। तो अपने नेल्स पे भी आपको इस तरह से इस नींबू के छिलके को रब करना है, जिससे जितनी भी गंदगी फूली होगी ना वो क्या होगा, छूट के बाहर आ जाएगी। अब हम क्या करेंगे, एक टब लेंगे और टब में हम क्या करेंगे, पैर को डालकर अच्छे से इन्हें वॉश कर लेंगे। तो इसी तरह से दोस्तों दोनों पैरों पर आपको अच्छे से इस रेमेडी को अप्लाई कर लेना है और इसके बाद इस तरह से देखिए पानी से अच्छे से इसे छुड़ा लेना है।
तो यहाँ पर इस तरह से साफ करने के बाद एक बार फिर से मैं अच्छे से साबुन लगाकर इसको साफ करूंगी, जिससे जो हल्दी का पीलापन है ना वो भी अच्छे से यहाँ पर रिमूव हो जाए। तो पैर को अच्छे से मैंने सुखा लिया है और सुखाने के बाद आप रिजल्ट देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया मुझे मिला है। आपको भी बिल्कुल ऐसा ही रिजल्ट मिलेगा, तो इसे ज़रूर से आप ट्राई कीजिए। पैर आप देख सकते हैं बिल्कुल जितनी भी गंदगी थी, जितना भी कालापन था वो यहाँ पर साफ हो चुका है। एक दो बार मैं और इसको इस तरह से ट्राई करूंगी ना तो पैर बहुत ही अच्छे से साफ हो जाएंगे। तो सप्ते में दो से तीन बार इसे अच्छे रिजल्ट के लिए आप ज़रूर से यूज़ करें। तो ये देखिए दोस्तों, हाथ भी आप देख सकते हैं कितने अच्छे से साफ हो चुका है। तो दोस्तों इसका रिजल्ट आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलने वाला है। आप एक बार इस रेमेडी को ज़रूर से ट्राई कीजिए। आप पार्लर के चक्कर जो लगाते हैं ना, वो पार्लर के चक्कर लगाना भूल जाएंगे और अपने हाथ पैरों को बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट मुलायम घर पे बहुत ही आसानी से इस रेमेडी से कर पाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों मेरी हर बार की वीडियो की तरह आज की ये वीडियो भी आपके काम को बहुत ही ज़्यादा आसान करेगी और आपके ढेर सारे ये पैसे बचाएगी। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस रेमेडी को ज़रूर से आप ट्राई करके देखिएगा। इतने बढ़िया आपको रिजल्ट मिलेंगे कि आप जो पार्लर के चक्कर लगाते हैं दोस्तों, वो चक्कर लगाना बंद हो जाएंगे और घर में हमारे मौजूद किचन की कुछ छोटी छोटी चीज़ों को इस्तेमाल करके आप अपने हाथों और पैरों को बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो में। धन्यवाद।